नमस्कार दोस्तों दोस्तों हर उम्र के लोगों के लिए दूध पीना फ़ायदेमंद होता है। दूध जो ये प्रोटीन, विटामिन और कैल्शियम का अच्छा सोर्स होता है। दूध पीने से हड्डियों और मांसपेशियों को मजबूती मिलती है और इसके अलावा दूध में विटामिन ए, मैग्नीशियम और पोटेशियम भी होता है। दूध पीने से ये सभी पोषक तत्व मिल सके, इसके लिए दूध को सही तरीके से पीना ज़रूरी है। और अक्सर कई लोग दूध के साथ फल या फिर नमकीन चीज़ खा लेते हैं, जो कि बिल्कुल गलती है। ऐसा करने से शरीर को नुकसान पहुँच सकता है। तो दोस्तों, आज इस video me आप जानेंगे कि दूध पीने के बाद किन चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, सबसे पहले बात की जाए नॉनवेज की, तो दूध और नॉनवेज एक साथ लेना गलत होता है। घरों में भी अक्सर नॉनवेज खाने के बाद दूध या दूध पीने के बाद नॉनवेज खाने से मना किया जाता है। वैज्ञानिक आधार पर देखें तो दूध की तासीर ठंडी होती है, जबकि नॉनवेज यानी कि मीट, चिकन या मछली की तासीर गर्म होती है। और ऐसे में ठंडा और गर्म को एक साथ लेने से सेहत को हानि हो सकती है और इससे एलर्जी और त्वचा संबंधी समस्याएँ हो सकती है। दरअसल दूध और नॉनवेज को पचाने के लिए अलग-अलग पाचक रसों की ज़रूरत होती है और इससे पाचक संबंधी समस्याएँ हो सकती है और साथ ही दूध के बाद नॉनवेज खाने से इम्यूनिटी भी कमज़ोर पड़ सकती है। उसके बाद दोस्तों बात की जाए खट्टे फलों की, तो दूध पीने के बाद भूलकर भी कभी खट्टे फल नहीं खाने चाहिए। दरअसल दूध के बाद खट्टे फल खाने से दूध में मौजूद कैल्शियम फलों के एंजाइम को सोख लेता है और इससे शरीर को दूध के पोषक तत्व नहीं मिल पाते हैं। दूध के बाद संतरा, अनानास, अंगूर, कीवी, बेरी और स्ट्रॉबेरी वगैरह खाने से बचना चाहिए। दूध के बाद खट्टे फल खाने से पाचन तंत्र भी खराब हो सकता है और इससे गैस और अपच वगैरह की समस्या हो सकती है। दूध पीने के बाद नींबू पानी और शिकंजी वगैरह का सेवन भी नहीं करना चाहिए। उसके बाद दोस्तों बात की जाए नमक की, तो दूध और नमक का कॉम्बिनेशन स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक हो सकता है। दूध के साथ नमक वाले खाद्य पदार्थ खाने से शरीर को परेशानी हो सकती है और इसका असर पाचन तंत्र पर पड़ सकता है। और साथ ही अगर दूध के बाद नमक खाया जाता है तो इससे त्वचा संबंधित समस्याएँ भी हो सकती है और इससे दाद, खाज और खुजली वगैरह का जोखिम बढ़ सकता है। उसके बाद दोस्तों बात की जाए मूली की, तो दूध के तुरंत बाद मूली नहीं खानी चाहिए। दूध के बाद मूली खाने से त्वचा संबंधी रोग हो सकते हैं, साथ ही पाचन भी प्रभावित हो सकता है और इसीलिए दूध पीने और मूली खाने के बीच कम से कम एक से दो घंटे का अंतराल होना जरूरी है। उसके बाद दोस्तों बात की जाए दही की, तो दही और दूध दोनों ही डेयरी प्रोडक्ट्स हैं और लेकिन इन दोनों को कभी भी एक साथ नहीं लेना चाहिए। दूध पीने के तुरंत बाद दही खाने से बचना चाहिए, इससे दूध के पोषक तत्व अवशोषित नहीं हो पाते हैं। दूध पीने के बाद दही खाने से टॉक्सिन्स बन सकता है और इसीलिए आयुर्वेद में इन दोनों को एक साथ न लेने की सलाह दी जाती है। और उसके बाद दोस्तों बात की जाए तरबूज की, तो अक्सर ही घर के बड़े बुजुर्ग तरबूज खाने के बाद पानी न पीने की सलाह देते हैं। ठीक वैसे ही दूध पीने के बाद भी तरबूज नहीं खाना चाहिए। अगर दूध के तुरंत बाद तरबूज खाया जाता है तो इससे स्वास्थ्य बुरी तरह से प्रभावित हो सकता है। दूध और तरबूज एक साथ लेने से शरीर में विषाक्त पदार्थ पैदा हो सकते हैं। दूध के बाद तरबूज खाने से व्यक्ति को उल्टी और डायरिया की समस्या हो सकती है और इसीलिए ऐसे हानिकारक कॉम्बिनेशन से हमेशा बचना चाहिए।
तो दोस्तों, दूध को कैल्शियम और प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत माना जाता है। दूध के सभी पोषक तत्वों को लेने के लिए इसे हमेशा सही फूड्स के साथ ही लेना चाहिए। दूध के तुरंत बाद नॉनवेज, खट्टे फल और नमक वाला भोजन खाने से परहेज़ करना चाहिए। दूध पीने के लगभग एक घंटे बाद ही कोई दूसरा फूड लेना चाहिए। दूध के साथ गलत कॉम्बिनेशन लेने से पोषक तत्व नहीं मिल पाते हैं और साथ ही सेहत को भी नुकसान पहुंचता है। तो दोस्तों, आज की इस video में बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और comment करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ज़रूर क्लिक कर लें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thanks for your time.